Hello students, welcome to the channel Dinesh sir. थोड़ी देर पहले मैंने लाइव स्ट्रीम किया था, बट वो किसी टेक्निकल एरर से सेव नहीं हुआ, तो वो जो इन्फॉर्मेशन है मैं आपको अभी इस वीडियो के जरिए दे रहा हूँ। सीबीएसई की जो रिपोर्ट आई कि डिक्लेरेशन आया कि एग्जाम जो है टेंथ की उन्होंने cancel कर दी है। सीबीएसई ने, सीबीएसई बोर्ड ने, जो पूरे देश भर ही नहीं पूरे इंडिया के साथ साथ एशिया मिडल ईस्ट कंट्रीज में भी है, तो उनका आज डिसीजन आया कि टेंथ की एग्जाम cancel हुआ। कैसे वो सारी बातें बताऊंगा। यहाँ पर सबसे पहले जो आया हुआ है वो देख लो फटाफट सीबीएसई की तरफ से। यहाँ पर एक जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया हुआ है आज, क्या डिक्लेरेशन क्या है। पहले पॉइंट में बोला गया कि जो ट्वेल्थ की एग्जाम थी अभी होने वाली थी चार मई से चौदह जून तक, उसे पोस्टपोन्ड किया जा रहा है और फर्स्ट जून को डिसीजन लिया जाएगा सीबीएसई की ट्वेल्थ बोर्ड के एग्जाम का क्या करना है। दूसरा जो पॉइंट उन्होंने नोटिफिकेशन में डाला है कि चार मई से सात जून तक जो दसवीं की एग्जाम होने वाली थी वो cancel की जा रही है। उसके बेसिस पर बोर्ड जो है ऑब्जेक्टिव तरीके से जो उनकी एग्जाम लेगा, इंटरनल असेसमेंट या जो भी करेगा वो बोर्ड करेगा, अलग तरीका लगाएगा। और जिन बच्चों को लगता है कि नहीं मुझे एग्जाम देना ही है, एग्जाम देता तो ज़्यादा मार्क्स आते, ऐसे बच्चों के लिए सिचुएशन सही होने पर एग्जाम ली जाएगी, जिन बच्चों को लगता है मुझे एग्जाम देना है। तो ये नोटिफिकेशन आया हुआ है सीबीएसई बोर्ड की तरफ से। तो यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि हमने पोल लिया था आ, कुछ दिनों पहले, जो छः दिन पहले मैंने पोल लिया था कि बोर्ड एग्जाम्स का क्या होना चाहिए, तो इसमें बहुत से बच्चों ने अपनी राय जो है दिखाई थी यहाँ पर कि क्या करना चाहिए। मैंने <clears throat> ये जो पोल है इसको हम जूम कर दें, हाँ, ये जो पोल मैंने लिया था कि एग्जाम का क्या होना चाहिए, तो लगभग एक लाख संतानवे हज़ार जो बच्चे हैं इन्होंने वोट किया था एंड जिसमें से 64 परसेंट बच्चों ने बोला था कि एग्जाम के बिना डायरेक्ट प्रमोट करना चाहिए। ये जो पॉइंट है मैंने अभी आपको बताया। इसके बाद ही लेटेस्ट जो अनाउंसमेंट क्या है वो बताना चाहूँगा आपको Twitter पर। Twitter पर आपको मैं बताना चाहूँगा कि एजुकेशन मिनिस्टर क्या सोच रहे हैं। तो Twitter पर जैसे कि आप जानते हो कि यहाँ पर लगातार मैं ट्वीट करते ही रहता हूँ, ओके। तो दो दिन पहले अनुभा मैडम जो है उन्होंने प्रधानमंत्री जी को लेटर लिखा था कि जो एग्जाम है उसको cancel करके टेंथ के इंटरनल असेसमेंट देना चाहिए। प्रधानमंत्री मोदी जी की जो आज मीटिंग हुई थी, कल मैंने जो है केजरीवाल जी का वीडियो चैनल पर अपलोड किया था, जिसमें केजरीवाल जो मुख्यमंत्री हैं दिल्ली के, उन्होंने अनाउंस किया, रिक्वेस्ट किया था, अपील किया था सीबीएसई बोर्ड से कि आपको जो है बोर्ड एग्जाम जो है cancel कर देनी चाहिए बच्चों की सेफ्टी के लिए। और साथ ही जो दिल्ली के शिक्षा मंत्री हैं मनोज मनीष सिसोदिया जी, उन्होंने भी रिक्वेस्ट किया था। तो ये जो पिछले चार पाँच दिनों से सब एक, सभी एक्टिविटी हुई, इसमें बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ जो है उन्होंने भी हैशटैग चलाए cancel बोर्ड एग्जाम्स को लेकर। तो आज प्रधानमंत्री मोदी जी बीच में आए, उन्होंने मीटिंग ली दोपहर के अंदर सीबीएसई के साथ, और एक घंटे की मीटिंग में ही उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि जो सीबीएसई है उसकी दसवीं की बोर्ड की जो एग्जाम्स है वो नहीं ली जाएंगी पूरे देश भर में, और देश के बाहर भी जहाँ सीबीएसई बोर्ड की एग्जाम्स होती है वो नहीं ली जाएंगी।
अब आगे क्या होने वाला है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर हमारे जो महाराष्ट्र की बात करेंगे, महाराष्ट्र की एजुकेशन मिनिस्टर से हम लगभग तीन महीने से रिक्वेस्ट कर रहे थे, काफ़ी काफ़ी रिक्वेस्ट कर रहे थे, उसमें उनको एक एग्जाम में गैप देने का भी उन्होंने जो एक रिक्वेस्ट था वो एक्सेप्ट नहीं किया था, कुछ रिलैक्सेशन जरूर दिया था। तो उनका जो लेटेस्ट वीडियो अब आया है प्रधानमंत्री मोदी जी के अनाउंसमेंट के बाद, ये जो वीडियो आया है ये मैं आपको पूरा सुनाता हूँ।
कोरोनाच्या वाढत्या प्रादुर्भावामुळे या काळामध्ये परीक्षा घेणं योग्य राहणार नाही. म्हणूनच महाविकास आघाडीने तीन दिवसापूर्वी दहावी व बारावीच्या बोर्डाच्या परीक्षा पुढे ढकलण्यासंदर्भामध्ये म्हणजे पोस्टपोन करण्याचा निर्णय त्या ठिकाणी घेतला. त्याचवेळी आम्ही राष्ट्रीय व आंतरराष्ट्रीय मंडळाच्या शाळांना सुद्धा जे आहे त्या तऱ्हेने सूचना आणि विनंती केली होती की कोरोनाची परिस्थिती पाहता आपणही आपल्या परीक्षा संदर्भामध्ये निर्णय घ्यावा. आणि आम्ही केलेल्या सूचनाचं एक्नॉलेजमेंट करून सीबीएसईच्या माध्यमातून जे आहे ते दहावीची परीक्षा cancel करणं आणि बारावीची जी परीक्षा आहे त्या संदर्भामध्ये पुढे जाऊन पोस्टपोन करण्याचा निर्णय घेण्यात आलेला आहे. मला सांगायला पाहिजे की महाराष्ट्र शासनाची महाविकास आघाडीची मुलांचं आरोग्य आणि त्यांची सेफ्टी ही सगळ्यात महत्वाची असलेली प्राथमिकता आहे. आणि म्हणूनच दहावीचा जो सीबीएसईने परीक्षा cancel करून इंटरनल असेसमेंटच्या बाबतीमध्ये किंवा ऑब्जेक्टिव्हच्या असेसमेंटच्या बाबतीमध्ये जे बोललेलं आहे त्या संदर्भामध्ये आम्ही अभ्यास करू आणि त्या संदर्भामध्ये आम्ही तज्ज्ञांशी बोलू.
अभी आपने देखा कि जो एजुकेशन मिनिस्टर वर्षा गायकवाड़ खुद है, इन्होंने जो दो तीन दिन पहले पोस्टपोनमेंट का डिसीजन लिया था सीएम जी के साथ मिलके, उन्होंने अपने ट्वीट में रिक्वेस्ट किया था कि सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड के जो स्कूल कॉलेज, स्कूल और कॉलेजेस महाराष्ट्र में, उनको भी इस तरह का कुछ डिसीजन लेना चाहिए। तो सीबीएसई ने तो पोस्टपोनमेंट का डिसीजन लेना, आ, लेने के बदले डायरेक्ट टेंथ की एग्जाम ही cancel कर दी और ट्वेल्थ को पोस्टपोन कर दिया। तो अब ये जो मैडम है, इनका जो लेटेस्ट वीडियो यहाँ पर Twitter पर आया हुआ है, तो ये वीडियो क्या कहता है कि अब दो दिन के अंदर ये भी जो है विचार करेंगे, और अब विचार करेंगे बोलने के बाद आप ये मत सोचो कि काफ़ी लंबा विचार होगा, क्योंकि अब पीएम जी आ गए, प्रधानमंत्री मोदी जी ने बोल दिया है। तो अब इसके साथ ही मैं ये भी बोलने वाला हूँ कि जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर अब इसके बारे में सोचने वाले हैं कि क्या करना है। यहाँ पर जो अनुभा मैडम है उन्होंने लेटेस्ट ट्वीट किया है मीडिया से बात करके कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, दिल्ली में बैठी हुई सरकार यानी मोदी सरकार, और साथ ही महाराष्ट्र पूरे देश के अंदर जितने भी स्टेट्स है, राज्य है, उन सभी की सरकारों के साथ मीटिंग होगी और एक यूनिफॉर्म डिसीजन लिए जाने की संभावना है। ये जो मीटिंग है ये थर्सडे या फ्राइडे दो दिन के अंदर होने के चांसेस है, जिसमें जैसे सीबीएसई के लिए डिसीजन लिया गया उसी तरह से पूरे राज्यों के अंदर भी सेम डिसीजन लिया जाए। यहाँ पर आप देख सकते हो मैं लगातार ट्वीट करते ही जाता हूँ। यहाँ पर जो बहुत सारे जो है Twitter पर मैंने आज भी जो एचआरडी मिनिस्टर हैं, जो हमारे पीएमओ हैं, उन सभी को रीट्वीट रीट्वीट करते हुए सारे मतलब हमारे एक हज़ार से ज़्यादा तो यहाँ पर ट्वीट हो गए। ओके, तो यहाँ पर बोलना मैं यही चाहूँगा बच्चों कि जो दसवीं है, फाइनली मेरी तरफ से बता दूं कि आने वाले दो दिनों के अंदर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उनकी सारे राज्यों के गवर्नमेंट के साथ मीटिंग होगी और उसमें कुछ नया डिसीजन आएगा। जो महाराष्ट्र के एजुकेशन मिनिस्टर है वर्षा गायकवाड़ जी, उन्होंने भी Twitter पर वीडियो डाल के बता दिया है <clears throat> कि अब सीबीएसई ने डिसीजन लिया है तो हम भी डिसीजन ले सकते हैं कि देख सकते हैं कि एग्जाम अगर cancel करना है तो उसकी जगह पर हम क्या करें, कोई दूसरा रास्ता अपना सकते हैं क्या, जैसे वो अपना रहे हैं उस तरह से, और वो इसका एनालिसिस करके जल्दी से जल्दी ये भी डिसीजन लेने वाले हैं। यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है कि अगर समझो कि महाराष्ट्र के अंदर दसवीं और बारहवीं की बोर्ड एग्जाम पोस्टपोन कर दी गई, तो जून में अगर एग्जाम होनी है और बाद में सिचुएशन इतनी ख़राब हो जाए कि तब जाके एग्जाम cancel करना पड़े, तो अभी जो बच्चे अप्रैल में पढ़ाई करेंगे, मई में पढ़ाई करेंगे, जून तक, तो उनको अगर अभी बता दिया जाए तो ये थोड़ा रिलैक्स हो जाएंगे ना बच्चे, और बाद में पता चले तो यार बच्चों का बहुत नुकसान होगा, बच्चों को बहुत हार्ड भी होगा कि यार ये पहले हमको बता देना चाहिए था। अब बच्चे गफलत में भी हैं कि हम पढ़ें कि नहीं पढ़ें। तो अब जैसे मैंने भी पिछले लाइव में बोला था कि यार कम से कम दो दिन का आप लोग रिलैक्स लीजिए, देखिए क्या होता है एग्जाम पोस्टपोन होने के बाद। अब मैं वापस बोल सकता हूँ कि भाई जो दसवीं के बच्चे हैं वो दो दिन और देखिए कि डिसीजन क्या आता है। ओके, पढ़ाई करते रहिए अपना, थोड़ा रिलैक्स भी रहिए, और जैसे डिसीजन आता है एग्जाम cancel नहीं हुआ महाराष्ट्र के अंदर टेंथ का, तो ज़्यादा ज़्यादा पढ़ना। ओके, cancel हो गया तो भाई बल्ले बल्ले आपकी। लेकिन जो ट्वेल्थ वाले बच्चे उनको बता दूं कि सीबीएसई की ट्वेल्थ की एग्जाम पोस्टपोन्ड की गई है, cancel नहीं की गई है, उनकी एग्जाम लेने के सोच रहे वो, जिसके लिए एक जून को उनकी मीटिंग होने वाली है। तो महाराष्ट्र के अंदर भी उसी तर्ज पर होगा सब कुछ। जैसे कि देखो जून जुलाई जब आया था तो तीस परसेंट सिलेबस सीबीएसई ने कम किया था, तो मैंने बताया था कि महाराष्ट्र भी करेगा, एंड that time twenty five percent syllabus को कम कर दिया गया था महाराष्ट्र के अंदर। ठीक है, तो इसी तरह से अब सीबीएसई ने किया है तो स्टेट बोर्ड को भी करना पड़ेगा। आने वाले दो से तीन दिनों में काफ़ी मीटिंग्स होंगी नेशनल लेवल पर सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ, और फिर हमारे यहाँ पर भी टेंथ की जो एग्जाम्स है वो cancel होने की संभावना बढ़ गई है। इसका मतलब cancel हुई क्या अभी तक? नहीं, सीबीएसई ने किया ना तो महाराष्ट्र का भी होने का चांस बढ़ गया टेंथ का। लेकिन ट्वेल्थ की एग्जाम cancel होगी या नहीं होगी अभी भी फिक्स नहीं है, क्योंकि सीबीएसई की नहीं हुई है। तो ट्वेल्थ वाले अपनी पढ़ाई जारी रखें, जैसे आप कर रहे हो उस तरह से करते रहें। टेंथ वाले आप भी अपनी पढ़ाई जारी रखें, दो तीन दिन में जो भी डिसीजन आएगा उसके अकॉर्डिंग आप जो करना है कर सकते हैं। यही एक अपडेट है और यही सब होने के चांसेस हैं जो भी होगा। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय एवरीवन।